Hello friends, welcome to S H fashion world. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए multi colour में बहुत ही प्यारा और इजी सा डिजाइन लेकर के आई हूँ। आप इसको देखिए multi colour में बना सकते हो, टू कलर में बना सकते हो या सिंगल कलर के ऊपर भी आप इस डिजाइन को क्रिएट कर सकते हो। और देखिए इससे आप जब आपके पास जो बची हुई ऊन है, थोड़ी थोड़ी ऊन बच जाती है, तो उसे आप देखिए baby sweater इस डिजाइन में बना सकते हो या फिर आप अपने लिए ब्लाउज बना सकते हो, जो भी आप बनाना चाहते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उसको बनाने के लिए आपने रखने हैं टू के मल्टीपल में फंदे या इवन नंबर में आपको फंदे रखने हैं, जैसे दो चार छह। तो मैंने यहाँ पर टेन स्टिचेस लगाए हैं, दस फंदे मैंने यहाँ पर डाले हैं। अब देखिए पहली रो, पहले आप बॉर्डर लगा लीजिए, उसके बाद बॉर्डर के बाद हम क्या करेंगे, पहली रो Right side से, रो वन Right side से सीधी तरफ से पहली रो, यहाँ पर हम धागा चेंज करेंगे और ये पूरी रो हम धागा चेंज करके सीधी बना लेंगे। Right side है, रो वन है और ये पूरी रो हम सीधी बना लेंगे। धागा चेंज करेंगे और ये पूरी रो हम सीधी बना लेंगे। अब रो टू पर आ जाइए, Wrong side से दूसरी रो, ये उल्टी तरफ से। तो इस रो को ध्यान से देखिएगा, इसमें हम डिजाइन डालेंगे। देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा तो हमने उल्टा उतार लिया। अब आगे वाले जो दो फंदे हैं इन दोनों को हमने पहले इकट्ठा बनाना है उल्टा, दो का एक करना है। ये देखिए इस तरह से दो का एक कर लिया, बट इनको अभी छोड़ेंगे नहीं, धागा पीछे ले जाएंगे और इनको अब सीधा बनाएंगे। इस तरह से हम इनको सीधा बनाएंगे और यही दो फंदे हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। धागा आगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, दो का एक करेंगे, फिर धागा पीछे ले जाएंगे। अब इन दोनों फंदों को हम देखिए इस तरह से सीधा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ, दो फंदों को एक साथ दो का एक करेंगे पहले उल्टा, फिर अब इनको छोड़ेंगे नहीं, धागा पीछे ले जाएंगे, अब इनको सीधा बनाएंगे। तो ये हमारे डिजाइन भी डल रहा है, तो वापिस से दो के दो फंदे भी हमारे रह रहे हैं। पूरी रो आपने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। ये ये देखिए इस तरह से धागा पीछे, अब इन फंदों को सीधा बना लेंगे। लास्ट में एक फंदा बचेगा, इसको आपने उल्टा बना लिया। अब रो थ्री पर आ जाइए Right side से। तो थर्ड रो में फिर से हम धागा चेंज करेंगे। यहाँ पर मैं व्हाइट कलर ही यूज कर रही हूँ, आप कोई भी सेकेंडरी कलर यूज कर सकते हो। तो ये पूरी रो हम देखिए सीधी बना लेंगे, धागा चेंज करेंगे और पूरी रो हम ये knit करेंगे। अब रो फोर पर आ जाइए Wrong side से, फोर्थ रो उल्टी तरफ से। तो इसमें देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा हमने उल्टा उतार लिया, पहला फंदा उल्टा उतार लिया।
अब देखिए रो टू की तरह ही बनाएँगे, बट थोड़ा सा हम यहाँ पर चेंज करेंगे। एक फंदा उल्टा बनाया, अब आगे वाला फंदा भी उल्टा बना लेंगे। देखिए जो सेकंड रो हमने डाली थी उसमें हमने यहाँ पर डिज़ाइन डाला था, बट इसमें हम यहाँ पर एक और फंदा उल्टा बना लेंगे। अब उसके बाद हम यहाँ पर फिर से वैसे ही रो टू की तरह बनाएँगे, मतलब दो फंदों के इकट्ठे बनाए उल्टे, फिर धागा पीछे ले गए और दो फंदों को सीधे, इन्हीं दो फंदों को सीधा बनाएँगे। यही पूरी रो हमें हम कंप्लीट कंटिन्यू करेंगे यही पूरी रो में। ये देखिए दो फंदे को पहले उल्टा बनाया, अब इन्हीं दो फंदों को सीधा बनाएँगे। मतलब दो के दो फंदे भी हम बना रहे हैं तो इससे हमारा डिज़ाइन भी डल रहा है। पूरी रो आपने इसी तरह से कंप्लीट करनी है। लास्ट में देखिए दो फंदे बचेंगे, शुरू में भी दो हमने उल्टे बनाए तो लास्ट में भी हमारे दो उल्टे बचेंगे, तो दोनों को हमने उल्टा बना लेना।
अब देखिए ये चार रो बनाने के बाद हमारा डिज़ाइन यहाँ पर ओवर हो जाता है। अब यही चार रो हम बनाते जाएँगे। जो जितने भी कलर हमने यूज़ करने हैं हम Right side से धागा चेंज करते जाएँगे और देखिए इस तरह से हम डिज़ाइन बनाते जाएँगे। यही चार रो हम बनाते जाएँगे। आप अलग अलग तरह का कलर इसमें यूज़ कर सकते हो। तो देखिए जैसे जैसे हम इस डिज़ाइन को बनाते जाएँगे डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरह से बनता जाएगा। देखिए कितना प्यारा लग रहा है ये multi colour में आप बनाइए इस डिज़ाइन को। और I hope आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। तो कैसा लगा प्लीज़ एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट से बहुत एनर्जी मिलती है। तो कमेंट करते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए और मैं आपके लिए इसी तरह से नए नए डिज़ाइन क्रिएट करती रहूँगी। सो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।